नेक्स जो हमारा एक्जांपल है वह है अंटर लीव और डबल क्लिख जो हमारे इवेंट होते हैं उनसी रिलेटल लेटल यहां पर एक हमारे पास में इवेंट होता है क्लिक करके हमें कुछ काम execute करवाना है उस case पर button one button two button three similarly अगर हमें यहाँ पर किसी भी mouse के button पर double click करके अगर कुछ काम करवाना है by default जो working है वो single click पर implement होती है double click के लिए हमारे पास में double नाम का event available है अब यहाँ पर भी आपको left button के click पर काम करवाना है या फिर जो हमारे पास में scrolling button होता है उसके click पर काम करवाना है तो यहाँ पर भी simple button even के तरह double के साथ में भी हम hyphen one hyphen two or hyphen three को काम में ले सकते हैं which is stands for left click पर left जो button है उस पर double click जो scrolling वाला button है उस पर double click और जो हमारे पास में right button है उस पर double click यह है हमारे पास में double event अब जो यहाँ पर हमारे पास में दो events है that is enter and leave अब देखें यहाँ पर हमने एक event पहले cover किया था that is focus in and focus out focus in focus out का simply मतलब क्या होता है currently text box पर हमने cursor को place कर रखा है व वहाँ पर हम कुछ type करने वाले हैं लेकिन enter और leave का simply मतलब इतना सा है जैसे ही मैंने किसी पर cursor mouse को move किया है मैंने उसको select नहीं किया है मैंने उस पर click नहीं किया है बस cursor को एक position से दूसरी position पर ले जाके मैंने रख दिया है जैसे हमारे पास भी anchor tag के links होते है वो link created होता है उस मैंने कर्सर को place किया है मतलब अभी मैंने click नहीं क्या सिर्फ उस पे present है वह mouse तब क्या कर वाना है वho कहलाता है हमारा enter or Jaagaba ke किसी विजिट से हम माउस को हटा लेते हैं तो वो कहलाता है हमारा लीव इवेंट किसी भी एलमेंट पे क्लिक नहीं किया है सेलेक नहीं किया है सिफ करसर को ले जाके प्लेस किया है और करसर को महां से हटाया है that is enter and leave अब यहां पर क्या काम करने वाले हैं एक बार हम देख लेते हैं then we'll move to the program देखें हमारा यहां पर जो program बड़ा ही simple सा है दो label मैंने create करे हैं दो text boxes मैंने create कर रहे हैं user यहां पर कोई string input करेगा और वो string palindromic है तो यहां पर palindrome display करवाना है अगर वो string non palindromic है तो मुझे यहां पर not palindrome result display करवाना है और यह काम मुझे करवाना है इस click button पर जब हम double click करेंगे तब मुझे काम करवाना है ठीक है यह है इसकी basic working और enter and leave कैसे काम कर रहा है वो जब हम execution करके देखेंगे तो आपको odd clear हो जाएगा अभी के लिए program की तरफ चलते सबसे पहले statements हमारे common ही रहेंगे from tick inter import asterisk tick inter module की सारी classes को हम अपने program में include करना चाहते हैं इसलिए followed by root window का creation root is equals to tk अब यहां पर root window का title मुझे set करना है तो मैंने enter, leave और double को pipe symbol से separate करके string के form में हम किसी भी तरीके का title mention कर सकते हैं तीन event का हमारा example है तो मैंने इसलिए तीनों का name as a title set कर दिया है followed by frame का creation f physicals to frame जिसे मुझे root पे place करना है background color जिसका मैंने white set किया है और width और height मैंने 300 by 300 set की है और finally इस frame को मैंने pack कर दिया है अब यहां पे दो label और दो text boxes मुझे create करने है तो lbl1 नाम का एक label मैंने create किया with the help of label class जिसे मुझे frame पे place करना है जिसका text है enter string और इस label को visible करवाने के लिए इसे frame पर add करना पड़ेगा तो lbl1.place x is equals to 20 and y is equals to 50 20,50 location पर यह enter string label हमें visible हो जाएगा followed by text box का creation txt1 is equals to string var क्योंकि यहां पे हमें एक जो first वाला text box है उसके data को fetch करना है और फिर check करना है कि वो palanroom है या नहीं तो मुझे उसके अंदर के data को access करना पड़ेगा तो उसके लिए यहां पे हम variable classes के object बनाते हैं अब क्योंकि text box है और string को हम चेक कर रहे हैं तो मैंने string var type का object बनाया है txt1 नाम का जो यहां पे text box की values को continuously monitor करने का काम करेगा अब entry class की हल्ट से मैंने e1 नाम का एक text box create किया है जिसे मुझे frame पे place करना है और इससे कौन सा variable control करने वाला है किसमे value जाने वाली है that is text variable is equals to txt1 जो कि हमने अभी यहां पे create किया followed by e1.place x is equals to 100 and y is equals to 50 तो 100,50 पर यह text box हमें visible हो जाएगा फिर से एक और label create करना है result के लिए तो lbl2 is equals to label जो से मुझे frame पे place करना है and text is equals to result फिर से मैंने इसे place किया है 20,100 location पे अब second वाला text box का creation lbl2 is equals to label frame पे मुझे से place sorry txt2 is equals to string var क्योंकि यहां पे हमें जो second वाला text box है उसकी value को set करना है first value में से हम data को get करेंगे check करेंगे it is palindrome और not और अगर होता है तो हमें यहां पे कुछ string उसके अंदर set करवानी है तो भी उसके अंदर कुछ string set करवानी है तो get और set से related जबी भी कुछ काम हो तो variable classes के object हम create करेंगे txt2 नाम का मैंने यहां पे object बिनाया है string var type का और यहां पे e2 की help से entry class को मैंने काम में लिया है और एक text box create कर लिया है जिसे मुझे frame पे place करना है text variable is equals to txt2 और इसे visible करवाने के लिए e2.place x is equals to 100 and y is equals to 100 तो 100,100 पर यह text box में visible हो जाएगा अब finally सारा काम करवाना है हमें button के click पे तो btn नाम का एक button मेंने create किया है with the help of button plus जिसका frame पे मुझे place करना है text जिसका click है background color जिसका black है और foreground color जिसका red है अब इसे visible करवाने के लिए btn.place x is equals to 150 and y is equals to 200 इस location पर मैंने इसे set कर दिया है अब यहां पे double click पे हमें काम करवाना है तो जो command option होता है वो यहां पे काम नहीं करेगा क्योंकि command stands for single click और वो भी तब जब हम यहां पे left click को काम मिलेते हैं left button को काम मिलेते हैं बागे किसी भी तेरी कि का mouse तो प्रिलेक कुछ working करवाना है तो फिर हमें उसके लिए bind function को use करके सारा काम करवाना पड़ता है तो अभी के लिए हम इस first two statements को रहने दे रहे हैं मैं last two statements की बात कर रहे हूं btn.bind double quotes के अंदर angular brackets में double one यानि कि जब हम इस button पे double click करेंगे with the help of left button on mouse तो check name का मैंने एक function call करवाया है similarly अगर इस same button पे हम लोग right button जो button होता है उससे double click करेंगे double hyphen 3 तो यहां पे हमारे पास में option आएगा that you want to quit the program or not quit की यही working होती है तो मैंने यहां पे quit का option भी provide किया है अब check function के बात कर लेते हैं क्योंकि bind की help से काम हो रहा है तो internally event object pass होगा तो def check or event अब करना क्या है मुझे यहां पे check करना है कि जो string input की गई है it is palindrome or not तो usually क्या करते हैं एक variable के अंदर तो हमारी original value रहती है और एक को हम reverse कर लेते हैं अगर original और reverse जो है वो हमारे पास में बराबर होता है that is a palindrome लेकिन यहां पे loop चला के one by one character fetch करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारे पास में already slicing operator available है जिससे एक statement में ही हमारा जो reverse वाला part है यानि कि जो भी data input किया गया है वो इधर आके substitute हो जाएगा is equals to is equals to अगर यहां पे reversed वाले के equal है तो यहां पे reverse तो तभी होगा जब actual value पता होगी तो actual value को हमने यहां पे fetch कर लिया txt1.get अब slicing operator से अगर हम चाहें तो इसे reverse order में काम कर सकते हमें सिंप्ली करना क्या है square bracket के अंदर start से लेके end तक complete string को reverse order में काम करवाना है तो start से लेके end तक की complete string हमारी यहां पे substitute हो जाएगी reverse order के अंदर क्योंकि यहां पे जो indexing हमने mention की है which is minus 1 तो यहां पे यह हमारा original string है और यह है हमारा reverse string with the help of slicing operator अगर दोनों match कर जाते हैं तो मैंने simply लिखा है txt2.set और palindrome second वाले text box के अंदर assign करवा दिया है अगर दोनों आपस में match नहीं करते हैं तो condition हमारी false हो जाएगी फिर आ जाएंगे हम else वाले part के अंदर txt2.set not palindrome मैंने यहां पे assign करवा दिया है अब यह होगा जब हम इस button पे double click करेंगे और अगर हम लोग right button से करेंगे तो quit अब यहां पे दो और events है हमारे पास में that is enter and leave यानि कि जैसे ही मैं button पे cursor को ले के जाऊंगी वैसे ही क्या काम होगा और जैसे cursor को remove करूंगी वैसे ही क्या काम होगा that is enter and leave तो button के साथ में ही मैंने enter और leave event को bind कर वाया है और enter करने पे change नाम के function को call कर वाया और leave के case पे मैंने image do नाम के function को call कर वाया function का नाम हम कुछ भी रख सकते हैं तो मैंने हाँ पे image do रख दिया है सबसे पहले चलते हैं change function के तरफ देफ चेंज अब क्यों की बाइंड के साथ काम हो रहा है internally event object पास होगा तो मैंने simply यहां पे क्या किया है जो भी button मैंने create किया है